इनसे मिलो ये है राहुल गांधी जी, CAA पे भसड़ है और ये हैं एब्सेंट जी। जनता पूछे कहां ये जनाब, बिना स्ट्रगल किए इलेक्शन जीतने का ये देखे ख्वाब। <laughs> छोटे नेताजी। नमस्कार सभी को यहां पर, नमस्कार मेरे भाइयों बहनों को। इस बॉय छोटे नेताजी, पॉलिटिक्स के गलियारों में घूमते घूमते छोटे और मोटे नेता तो हम भी बन ही गए हैं। आज का रंगारंग कार्यक्रम शुरू करते हैं CAA या सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट 2019 से। वैसे थोड़ा अजीब लगता है किसी भी चीज के आगे 2019 लिखते हुए, क्योंकि आखिरी बार जब किसी चीज के नाम के साथ 2019 लिखा था तो वो कोरोना वायरस था, कोविड 19। हाँ, तो हम शुरुआत कर रहे हैं CAA से। आप अगर ये सोचो कि CAA से शुरुआत क्यों कर रहा हूं, तो अमित शाह जी तो पहले ही बता चुके हैं।
आप क्रोनोलॉजी समझ लीजिए।
इस एक्ट के लागू होने से कहा जा रहा है कि हिंदू, सिख, बुद्धिस्ट, पारसी, जैन और क्रिश्चियन कम्युनिटीज जो बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से इंडिया आए 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले रिलीजियस प्रोसिक्यूशन या धर्म के आधार पर प्रताड़ित होने की वजह से उनको इंडिया में सिटीजनशिप या नागरिकता दी जाएगी। इस पर bjp के सपोर्टर्स तो जश्न मना रहे हैं क्योंकि फैंस हैं, बाकी जो bjp के नॉन सपोर्टर्स हैं वो हो गए हैं आहत और ऑपोजिशन के कई नेता तो आग बबूला हो गए हैं। है उनकी अपनी वजह, हाँ, ऑपोजिशन का और काम ही क्या होता है। वैसे अगर कोई ऑपोजिशन का नेता CAA की तारीफ करता हुआ नजर आया तो आप समझ जाना bjp से ऑफर आ चुका है। <laughs> वेस्ट बंगाल सीएम Mamata Banerjee जी ने कहा कि वो CAA को अपने स्टेट में लागू नहीं होने देंगी। उनका मानना है कि CAA से इंडिया टूट जाएगा। वैसे ममता दीदी, इंडिया तो वैसे भी टूट ही गया ना, गठबंधन, इंडिया गठबंधन, जिसका आप किसी जमाने में हिस्सा हुआ करते थे। वैसे कुछ लोग तो मजाक में यह भी कह रहे थे कि वेस्ट बंगाल में सिटीजनशिप देने की जरूरत ही नहीं है बांग्लादेशी रिफ्यूजीज को, <laughs> वो तो अब तक आधार कार्ड ही बनवा चुके होंगे। <laughs> बाकी ममता जी ने और भी काफी इंसाइटफुल और जरूरी बातें कही हैं CAA के बारे में, ये देखिए।
हम्बा हम्बा रंबा रंबा कम्बा कम्बा दुम्बा दुम्बा बुम्बा बुम्बा।
<laughs> जैसे कि आपने सुना, क्लियरली ममता दीदी जी CAA से गुस्सा नजर आ रही थी, है? बाकी दिल्ली के पीएम, ओ सॉरी मेरा मतलब दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal जी ने भी कहा है कि CAA देश के खिलाफ है और जब देश के लोगों को ही एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल रही है तो बाहर के लोगों को इंडिया में सेटल करके एम्प्लॉयमेंट कैसे दोगे, हैं? वैसे इसका जवाब तो पीएम मोदी जी कुछ टाइम पहले ही दे चुके हैं। केजरीवाल जी को मालूम होना चाहिए था कि पकौड़े तलना भी तो रोजगार ही है ना, है?
खैर, इनके अलावा कांग्रेस के जयराम रमेश जी ने भी कहा कि इलेक्शंस के टाइम पोलराइजेशन करने के लिए CAA लागू किया गया है। लेकिन जितने भी लीडर्स ये कह रहे हैं कि अचानक से कैसे CAA इंप्लीमेंट हुआ, वो या तो सो रहे थे या फिर सो रहे थे, क्योंकि Home Minister Amit Shah जी इसके बारे में लगातार बताते आ रहे हैं कि CAA लागू होकर रहेगा, 2024 लोकसभा इलेक्शन से पहले होगा। कुछ दिन पहले भी कहा था, हफ्तों पहले भी कहा था, सालों पहले भी कहा था। इन that case एक सवाल है ऑपोजिशन के नेताओं से कि जिस चीज के, जिस कानून के आप इतने खिलाफ हो, जो कानून इतना बुरा है, उसके बारे में आप कहीं गलती से भूल तो नहीं गए थे? क्योंकि इतने टाइम से आप लोग इसके बारे में बात ही नहीं कर रहे थे, जबकि सरकार के मंत्री लगातार इस बारे में बयान दे रहे थे। तो एग्जैक्टली कहां थे आप? नहीं मतलब <laughs> ऐसे जनरल नॉलेज के लिए पूछ रहे थे। बाकी अगर कोई छोटे नेताजी से पूछे कि आप CAA के साथ हो या खिलाफ हो, तो भाइयों बहनों हम बताना चाहते हैं कि ओ सॉरी, लगता है सैटेलाइट का कुछ इशू आ गया था। तो हम कह रहे थे कि हम यानी कि छोटे नेताजी CAA के, मुझे लगता है ये ऊपर वाले का इशारा है कि हमें अपने व्यूज को अपने तक ही सीमित रखना चाहिए, क्योंकि CAA को अच्छा या बुरा बोला तो सरकार से लेकर ऑपोजिशन तक हमको उधेड़ देगी और इस फटी को कोई CAA गा भी नहीं। <laughs> कहने का तात्पर्य यह है कि इनसे मिलो, ये है अमित शाह जी, चुनाव से पहले CAA लगाया जी, जो कहा था किया वो काम, जीतने का है पूरा इंतजाम। इनसे मिलो, ये है राहुल गांधी जी, CAA पे भसड़ है और ये हैं एब्सेंट जी, जनता पूछे कहां ये जनाब, बिना स्ट्रगल किए इलेक्शन जीतने का ये देखे ख्वाब। <laughs> इनसे मिलो, ये है ऑपोजिशन पार्टीज, CAA कानून को बताएं ये गंदी चीज, कहते हैं CAA नहीं होने देंगे लागू, करेंगे bjp सरकार पे काबू। <laughs> कोई नहीं, सपने देखने का हक तो सभी को होता है। बस इसी के साथ आज का रंगारंग कार्यक्रम यहीं पर संपन्न हुआ। फिर लौटेंगे छोटे नेताजी पॉलिटिक्स के गलियारों से बड़े बड़े नेताओं की बातचीत लेकर। जाते जाते आपके छोटे नेताजी एक लतीफा सुनाना चाहेंगे। भाइयों बहनों, एक बार किसी सज्जन इंसान ने छोटे नेताजी से पूछा कि छोटे नेताजी, आपको खाने में सबसे ज्यादा क्या पसंद है, दाल मखनी, शाही पनीर या बटर चिकन? हमने भी कह दिया <laughs> पैसे, वो भी बिना डकार मारे। <laughs> It's your boy Chote Netaji, peace out.